So hello dear students, welcome to GATE Academy YouTube channel and welcome to Unacademy. मेरे साथ है यहाँ पर Krishna Varshney और मैं आपको बता दूं कि इनका रैंक आया है 29। इस 29 के पीछे क्या स्टोरी छिपी हुई है, कहां से ये बिलोंग करते हैं, कब से इन्होंने प्रिपरेशन अपनी स्टार्ट करी, GATE की प्रिपरेशन क्यों स्टार्ट करी, तो मैं बात करूंगा कृष्णा से। और मैं आपको एक चीज़ और बता देना चाहता हूं, अगर आप मेरे पुराने यूट्यूब वीडियो पे जाते हैं और क्विजेस वगैरह अगर आप देखते हैं तो पिछले <laughs> साल जितने भी क्विज हमने खिलाए हैं उसमें ये नाम आप ज़रूर सुने होंगे। और मैं हमेशा बोलता था कि कृष्णा ऊपर दिखेगा, कृष्णा ऊपर दिखेगा। कृष्णा फाइनली यार 29 rank, I am really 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 very happy for you.
Yes. Thank you, sir. Thank you very much.
और कृष्णा अपनी स्टार्टिंग जर्नी के बारे में बताओ यार, कहाँ से हैं हम और कैसे फिर GATE की प्रिपरेशन करी? आप फाइनल ईयर में हो तो लास्ट टाइम क्या थर्ड ईयर का क्या रहा था, कैसे GATE की तरफ मोटिवेशन मिला, GATE ACADEMY से पढ़ने का कहाँ से मोटिवेशन मिला, कैसे आपने कोर्स ज्वाइन किया, सारा एक ब्रीफ में introduction.
Okay. Yes, sir. Sure, sir, sure, sir. Uh, first of all, I belong from small town Chandausi in from UP, uh, and I started my journey for, for GATE from July. Uh, first, I am not, uh, linked to the GATE, uh, but from the Menti quizzes of GATE Academy and the different quizzes they have shown to us. Uh, from that we have connected. I am connected to the GATE Academy, and I. Uh, and I contacted the Gurupal sir. Then he offered me scholarship for the quizzes I have won, and, uh, from that I have started my GATE journey. But due to so much pre-, extreme pressure in, in my GATE exam of my third year, I got around rank 900. And this year I didn't study that much for the GATE, but I have, uh, all my concepts cleared in right in the third year. So I just I revised all the concepts in my in January 2023, and, uh, and, and I attempted GATE this year and got 29 rank.
बहुत ही बढ़िया। सो ये थी स्मॉल में जर्नी कृष्णा की।
Hmm.
और कृष्णा को मैं बता दूं कि आ, इन्होंने क्विज में आ, लगातार ये टॉप करते रहे थे। अगर हम बात करें यूट्यूब पे, यूट्यूब पे लगातार बने हुए थे कृष्णा। और फिर अपनी लाइव क्लास में ये एनरोल हुए, लाइव क्लास में इन्होंने प्रिपरेशन अपनी करी। और कृष्णा थर्ड ईयर में आ, इनका जो मेरे पास मैसेज था कि सर मैं इस बार आपको डिसअपॉइंट कर रहा हूँ, ऐसा करके इन्होंने मैसेज किया था मेरे को। रैंक उतनी अच्छी नहीं हुई, पेपर अच्छा नहीं हुआ, बट इस बार मुझे लग रहा था कि कृष्णा कुछ ना कुछ अच्छा रैंक परफॉर्म करके लेकर के आएंगे और फाइनली ही गॉट 29 रैंक। अच्छा कृष्णा एक बात आप बताइए, और कृष्णा हम ये कन्वर्सेशन हिंदी में रखते हैं, काफ़ी कंफर्टेबल उसमें फीलिंग रहती है, है ना?
हाँ, okay, okay, sir.
तो कृष्णा मुझे एक बात बताओ, जैसे फॉर एग्जांपल जो भी स्टूडेंट ऐसा है जो कॉलेज के साथ सोचता है बहुत टफ है भाई प्रिपरेशन करना, कॉलेज के साथ कैसे मैनेज होगा, तो आप अपनी कॉलेज की स्टेप बाय स्टेप जर्नी बताओ, बिकॉज आप थर्ड ईयर में पढ़े, इसका मतलब आप सेकेंड ईयर से GATE में जुड़े हुए हो। और मेरी शायद आपसे बात हुई थी, आपके घर पे मेंबर से भी बात हुई थी, तो है ना, वो एक इंसिडेंट ज़रूर शेयर करना, क्योंकि तुम्हारा था मन GATE करने का, पर तुमको लग रहा था GATE की तरफ जाऊं कि क्या करूं, तो कैसे फिर कॉलेज के साथ मैनेज किए?
Yes, sir. आ, सर यही था सेकंड ईयर से जो मेरी जर्नी थी उसमें मतलब GATE की तरफ मैं ज़्यादा लिंक नहीं था क्योंकि कोविड के ड्यूरेशन में ऑनलाइन कॉलेज था तो ज़्यादा कोर नॉलेज थी नहीं, तो just I am playing the quizzes on YouTube channel and after that quizzes you approach us, but quiz के बाद जो आपने मेरी फैमिली से बात की थी उससे फिर uh, मैंने सोचा चलो GATE का ही ट्राई कर लेते हैं, अब कोर्सेज भी है, सारा स्टडी मटेरियल भी है, तो GATE की तरफ ज्यादा लिंक ट्राई करते हैं एक बार, एक बार अटेम्प्ट करके देखते हैं।
और मैंने मैंने इसलिए भी बात करी आ, कृष्णा, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि कई बार स्टूडेंट ना कंफ्यूज बहुत होते हैं, यार करना चाहिए नहीं करना चाहिए, है ना, क्योंकि कई बार लगता है यार छोड़ो कैंपस की तरफ चले जाऊं क्या, या चलो जॉब की तरफ चले जाऊं क्या।
यस सर, सेम सिनेरियो था। हाँ।
तो नॉर्मली एज अ स्टूडेंट हमारे माइंड में बहुत कंफ्यूजन होता है।
हम्म।
तो मुझे ऐसा लगता है कि कभी भी कोई भी अगर ऐसा स्टूडेंट है जो क्विजेज में अच्छा परफॉर्म कर रहा है ना, तो फाइनली वो GATE में कहीं ना कहीं परफॉर्म करने की काबिलियत रखते हैं। और देखो तुम्हारे तुमने आखिर फाइनली अपने इंजीनियरिंग के फाइनल ईयर में, बीटेक के फाइनल ईयर में ट्वेंटी नाइन रैंक आखिर ले ही आया। आ, कृष्णा मुझे बताओ, कॉलेज के ड्यूरेशन में प्रिपरेशन करना कितना टफ होता है, या GATE की प्रिपरेशन कॉलेज के ड्यूरेशन में बहुत ईजी वे में की जा सकती है?
सर एक मतलब और ज़्यादा इजी है कॉलेज के ड्यूरेशन में GATE preparation करना, क्योंकि जो सब्जेक्ट्स हैं वो आपके कॉलेज के सेमेस्टर एग्जाम के संग भी लिंक्ड करते हैं, तो आपको ज़्यादा सेमेस्टर एग्जाम का पढ़ना नहीं पड़ता अलग से। और अगर आप GATE की कोचिंग के साथ साथ वो सब्जेक्ट्स पहले कवर अप कर रहे हैं, क्योंकि GATE ACADEMY कोचिंग हो या कोई भी कोचिंग हो उसमें सारे सब्जेक्ट्स ऑलरेडी वीडियोज अवेलेबल होती हैं पहले से ही सब्जेक्ट्स की, तो आप जो सेमेस्टर एग्जाम में आपका जो सब्जेक्ट आ रहा है उसको पहले से पढ़ लें, और जिससे आपको सेमेस्टर एग्जाम में भी हेल्प होगी और आपकी GATE की कोचिंग भी साइड बाय साइड चलती रहेगी।
राइट। तो सेमेस्टर एग्जाम के साथ साथ जब आप प्रिपरेशन कर रहे थे तो कभी ऐसा बर्डन फील नहीं होता था कि यार ये अलग मैं पढ़ रहा हूँ, या सेम होता था लगभग?
नहीं सर, बर्डन बस इन द सेंस ये रहता था कि ज्यादा सीजीपीए नहीं बन पाएगी आपकी, क्योंकि जो GATE का पैटर्न है और सेमेस्टर एग्जाम का पैटर्न है वो सेम नहीं है।
ओके,
वो थ्योरेटिकल पूछेंगे ज्यादा और वो प्रैक्टिकल पूछेगा GATE.
करेक्ट करेक्ट। तो तुमको अपनी प्रिपरेशन जर्नी में अगर अपन बात करें कि थर्ड ईयर में, जैसा तुम्हारा थर्ड ईयर में आई थिंक 900 समथिंग रैंक था, राइट? अंडर थाउजेंड था। थर्ड ईयर में तुम्हारा रैंक क्या रहा था?
यस सर, 900। हाँ, 900।
900।
900।
ओके। तो थर्ड ईयर में जब आप की प्रिपरेशन थी तो वहाँ पर क्या क्या कमियां, बिकॉज अभी ये बच्चे सेकेंड ईयर वाले भी देखेंगे, फाइनल ईयर वाले भी देखेंगे, तो उस ड्यूरेशन में क्या क्या कमियां ऐसा फील करते हो, या सब्जेक्ट्स पूरे नहीं हो पाए थे, या टेस्ट सीरीज अच्छे से नहीं हुआ था?
नहीं सर, इनफैक्ट मेरी थर्ड ईयर में प्रिपरेशन ज्यादा अच्छी थी as compare to the final year, but मैंने एग्जाम के प्रेशर में आके वो सारा एग्जाम स्पॉइल अप कर दिया, क्योंकि जहां मैंने मतलब स्टार्टिंग के क्वेश्चंस देखे थे मे बी इनफैक्ट वो पेपर वैसे ही टफ था और मैंने उसे और ज़्यादा टफ बना दिया इन द एग्जाम प्रेशर में आकर।
ओके। राइट। सो एक चीज़ मुझे ये बताना, एग्ज़ाम का प्रेशर अभी फाइनल ईयर में तुमने एग्ज़ाम का प्रेशर वैसा फील नहीं हुआ क्या कि यार मुझे कुछ ऐसा फाइनल ईयर में इस बार तो लाना ही है क्योंकि थर्ड ईयर में उतना अच्छा परफॉर्म?
हाँ, नहीं सर, क्योंकि मैंने इतना प्रिपरेशन करा भी नहीं था फाइनल ईयर में। फाइनल ईयर में इनफैक्ट मैंने स्टार्ट करा था प्रिपरेशन फ्रॉम दिसंबर। फ्रॉम दिसंबर मैंने जस्ट रिवीजन करा था जो मैंने थर्ड ईयर में पढ़ा था, और जो टेस्ट सीरीज थी, दो टेस्ट सीरीज मैंने लगाई थी और उसी से मेरा रिवीजन का कंटिन्यूएशन होता गया था और उसी रिवीजन के बेस पे मेरी ये रैंक आई।
ओके, बहुत ही बढ़िया। तो तुमने ऐसा टेस्ट सीरीज जैसा अपन देते हैं वैसा ही मैंने, हाँ तुमसे मेरी बात हुई थी, तुमने बोला था सर जैसे टेस्ट सीरीज देते हैं वैसा दे के आ गया हूँ, जो होगा देखा जाएगा।
हाँ हाँ, वैसे ही था सर सेम।
<laughs> ये मुझे लगा था कि चलो, और मैंने तुमको बोला था जो होगा अच्छा ही होगा, और मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि अंडर फिफ्टी तो आना चाहिए लड़के का रैंक, चूंकि तुम्हारे जब मार्क्स तुमने दिए थे।
हाँ। हम्म।
और ये भी है कि आ, जब तुम लॉगिन और पासवर्ड मेरे को भेजे थे कि सर आप ये चेक कर लो रैंक प्रिडिक्टर के टाइम पे, तो मुझे ऐसा फील हुआ था अंदर से कि तुम्हारा अंडर फिफ्टी तो आएगा, मुझे ऐसा फील था।
हाँ।
और फाइनली अंडर थर्टी है, twenty nine rank is a good rank.
Yes sir.
अच्छा, आने वाले टाइम पे आ, अब तो इतने अच्छे रैंक को भुनाने की बारी है, आ, तो कृष्णा आने वाले टाइम पे क्या क्या आ, सोचा तुमने, क्या करने वाले हो?
हम्म। सर अभी तो पीएसयू ज्वाइन करने की सोचा है जस्ट आफ्टर कॉलेज, और लॉन्ग टर्म गोल में अभी civil services preparation.
बहुत ही बढ़िया, बहुत ही सुंदर, ये एक सही प्लान है। और पीएसयू में भी तुम अभी इंटरव्यूज़ वगैरह होंगे, हमारे साथ कनेक्टेड रहना, because post GATE guidance जो है है ना, वो हम लोग यहाँ से तुमको प्रोवाइड करते रहेंगे।
Sure sir, sure.
And congratulations once again. And मुझे काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि हम काफ़ी टाइम से जुड़े हुए हैं एक दूसरे से, है ना कृष्णा, क्योंकि uh, वो वाला टाइम भी है कि जब वो मैम लोगों के साथ में था और उस टाइम पे भी अपन मेंटी कर रहे थे, उसमें भी तुम पार्टिसिपेट कर रहे थे, याद है उस बिल्डिंग में, पिछले साल की बात है ये।
Thank you sir. Yes sir. हाँ, हाँ, हाँ। यस सर, यस सर। हाँ, हरिशंकर सर थे, सब थे।
सो, हाँ, तो हम लोग सब जुड़े हुए थे काफ़ी सारे टाइम से और finally we have converted this rank and congratulations once again and all the best Krishna, all the best, thank you so much dear.
Thank you, thank you sir.